नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आज का हमारा ये एपिसोड इलाइची के फायदों से रिलेटेड है इलाइची हर भारतिये के घर में पाई जाती है यह माउथ फ्रेशनर एवं मसाला होता है जो कई तरह के व्यंजन में डाला जाता है इलाइची का स्वाद अलग तरह का होता है इससे ये सभी को भाता है इसके बहुत से स्वास्ते वर्धक फायदे भी हैं जिसके बारे में हम माद चर्चा करेंगे इलाइची दो तलिएilar चोती बड़ी इलाइची सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं इसे माउथ फ्रेश्णर के के बाद सभी लेते हैं इसे मीठा में उपयोग करते हैं क्यूंकि ये अलग तरह का स्वाद देती है एवं इसकी सुगंध सब को आकरशित करती है अब आए हम जानते हैं कि इलाइची में कौन-कौन से पोशक्तत्व पाए जाते हैं आयरन विटामिन पाणस में स्वाध के साथ सुगंध देता है पाचन सही करता है ये मुह की दुर घंघ को दूर करता है आये ये तो हम calculating के आए जानकारियों को पाचन तंत्र को सबसे पहले तो यह मजबूत करता है हर भारते खाने के बाद अपने मेहमानों को सौफ इलाइची देते हैं आपको पता है ऐसा क्यूं क्यूंकि इलाइची में नेचूरल तत्व होते हैं जो खाने को पचाने में मदद करते हैं इससे गले छोटा टुकडा अदरक, दो से तीन लोंग, तीन से चार इलाइची, एक चमच धना, इन सब को पीश कर चून बना लें इसे रोज खाने के बाद एक चमच पानी के साथ खाएं, पाचन से जुड़ी सारी परिशानी दूर हो जाएगी आपकी इसके बाद आते हैं दूसरे फायदे पर इलाइची के, सर्दी खराश को दूर करती है ये, जी हाँ, सर्दी की वज़ह से कई बार गले में बहुत दर्द होता है और अजीब सी खराश होती है, इसे ठीक करने का सबसे आसान तरीका है इलाइची सुबह खाली पेट एवं रात को सोने से पहले एक से दो इलाइची चबाएं, फिर गुनगुना पानी पी लें, गले को कुछी समय में आराम मिलेगा, इलाइची गर्म करती है, जिसके सिवन से शरीर में गर्महट बढ़ती है, एवं सर्दी खांसी से आराम मिलता है, कपकी भी परेशानी दूर होती है, तीसरा हिचकी बंद कर देती है, जिहां, इंसान को कभी भी अचानक हिचकी आने लगती है, इसकी कोई दवाई तो नहीं है, नहीं कोई दवा बजार में आती है, कुछ नेचुरल तरीके से बंद किया जा सकता है, कई बार ये बहुत देर तक अलकातार आती है, जिससे परेशानी महसूस होने लगती है, इसे बंद करने के लिए बस आपको एक इलाइची मुह में दबानी है, इसे चबाते रहिए, कुछ देर में हिचकी खुद बखुद गायब हो जाएगी, इसके बाद चोथा फायदा है, इसका बलड प्रेशर को ये कंट्रोल करती है, इलाइची में बलड प्रेशर को कंट्रोल करने की भी शमता होती है, इसमें पोटैशियम एवं फाइबर होता है, जो बलड प्रेशर को कंट्रोल करता है, बलड प्रेशर के मरीजों को खाने के बाद इलाइची का सिवन जरूर करना चाहिए, विशेल के अंदर की सफाई कभी भी नहीं करते या फिर उसके बारे में सोचते हैं कुछ भी अटर सटर खाते रहते हैं टैंकर की तरह सब भरते जाते हैं शरीर के अंदर आपको अंदूरूनी सफाई का आसान तरीका बताता हूं मैं आपको रोज बस एक इलाइची खानी है इससे प्राश्त को बढ़ाने में इलाइची बहुत ही मददगार है। इलाइची के दानों को दो से तीन बादाम एवं दो से तीन पीस्ते के साथ दो तीन चम्मच दूध डालकर पीस लीजिए। इसके बाद एक ग्लास दूध में इसे मिलाकर आधा होने तक गाढ़ा कीजिए। फिर इसमें मिश्री मिलाइए और खाइए। ये बच्चों के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है। दिमाग को मजबूत करता है। यानि कि उनकी पढ़ने की याद करने की शमता भी बढ़ती है। साथवा उल्टी को ये बंद कर देता है। जिहां जी में चलाना, उल्ट के संक्रमण को ये दूर कर देता है। जिहां मूँ की दुरगंद किसी तरह का संक्रमण, अल्सर इन सबसे इलाइची बचाता है आपको। सांसों में होने वाली बद्बु से बचने के लिए रोज आपको इलाइची का सेवन करना चाहिए। नवा नंबर है दिल की रक्षा करता है। जिहां इलाइची में मौझूद घनीज तत्व दिल की रक्षा करने में सहयक होते हैं। इलाइची खाने से पल्स रेट सही रहता है एवं खून का संचालन बोडी में सुचारू रूप से होता है। इसके अलावा नंबर टेन है तनाव मुक्त बनाता है ये आपक किसी बात की चिंता है या बिना बात के आप अकिलापन में हसूस कर रहे हैं। लगातार ऐसा होने से आप डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। तनाव मुक्त रहने में इलाइची बहुत ज्यादा मददगार होती है। जिहां इलाइची चबाने या फिर इलाइची वाली चाई पीने से हार्मोन तुरंत बदल जाते हैं और तनाव छूम अंतर हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ अगर आप अत्यधिक महात्रा में सेवन करते हैं इलाइची का तो यह फायदी की जगा आपको लोस भी कर सकता है दोस्तों। आइए जानते हैं कि अगर आप अत्य जादा मातरा में इलाइची का सेवन करते हैं वो ना करें। सबसे पहले इलाइची जिहां लागातार इलाइची खाना या ज्यादा मातरा में इलाइची खाने से शरीर में रियक्षन होने लगता है और फिर किसी भी तरह की इलाइची होने लगती है जिससे शरीर में कुछ एक लक्षन हो सकते हैं जिससे आप उन्हें पहचान सकते हैं सीने एवं गले में खिचाव और दर्द होने लगेगा सांस लेने में परिशानी होने लगेगी आपका जी मिच लाने लगेगा तो इलाइची का सेवन बंद कर दीजिए कुछ एक दिनों के लिए इसके इसे लेने से ये धीरे धीरे इकठे होते जाते हैं और गाल ब्लेडर श्टोन का कारण बन जाते हैं पथरी के रोगी को इलाइची से परहेज करना चाहिए ये ध्यान रखें इसके अलावा ये रियक्षन भी कर सकता है अगर आप किसी तरह की दवाईयां ले रहे हैं तो आपको छोड़ देनी चाहिए जब आप स्वस्ता और सही हों तभी इलाइची का इस्तेमाल करें इलाइची के नुकसान के बारे में आप जानकर घबराइए नहीं क्योंकि इसके बहुत कम चांस होते हैं फिर भी प्रिकॉसंस के लिए हमने पहले ही बता दिया कि आप अत्य जरूर करें ताकि आपके अपने करीबियों को आपके अपने जानने वालों को लाइफ स्टाइल से जुड़ी होई यानि कि उनको स्वस्त रहने की चीजें पता हो जाएं क्या होता है कई बार हमारे पास इतना वक्त नहीं होता है कि हम बहुत सारी चीजें पढ़ पाएं ख श्रधि के रूप में उप्योग की जा सकती हैं तो इन से रेलेटेड हम आपको जानकारियां देते रहें जिसके बदवलत आप अपने आपको स्वस्टर रख सकें और किसी भी बीमारी से अगर पिडित हैं तो उस बीमारी में किस चीज का सेवन करना है किस चीज का नहीं करना है इससे related जानकारी आप प्राप्त कर सके तो दोस्तों ऐसी ही अगली कड़ी में हम सभी जुडेंगे आप सभी के साथ एक और नई और श्रधी ले करके या फिर एक और नई जानकारी ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों प्राप्त कर दोस्तों